तो आप लोग आज जानेंगे कक्षा आठ गणित में पूछे गए कुछ प्रश्नों के जवाब। कुछ बच्चों ने क्वेश्चन पूछा है कि अभ्यास दो ई में कुछ क्वेश्चन बताना है और कुछ फाइव ई में बताना है। तो आज इन्हीं क्वेश्चन का मैं सलूशन यहाँ पर बताऊंगा, तो आप लोग ध्यान से इसको देखेंगे और समझेंगे। हमसे क्वेश्चन पूछा है कुछ लोगों ने कमेंट में कि अभ्यास दो ई में दो का, तीन का, पाँच का, आठ का वर्गमूल कैसे निकालते हैं, तो इसको हम लोग देखेंगे। और, और अभ्यास पाँच ई में हमसे पांचवा और सातवां क्वेश्चन पूछा गया है जो कि गुणनखंड है, तो उस, उसमें कमेंट में पूछा गया था, तो उसको भी आप लोग देखेंगे इसको। तो अगर चैनल पर आप लोग नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए और वीडियो को पूरा देखिए। तो देखते हैं। तो देखिए <clears throat> यहाँ क्वेश्चन पूछा हुआ है कि दो का वर्गमूल दशमलव के निकटतम तीसरे स्थान तक ज्ञात कीजिए। ये जितने स्थान तक पूछेगा उत-, उतने स्थान तक आप लोग निकालेंगे। तो ऐसे ही एक हम बताएंगे, बाकी आप लोग समझ लेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, जिसका भी वर्गमूल निकालना होगा, जैसे हम बताएंगे इसी तरह से आप लोग सबका वर्गमूल निकाल सकते हैं। क्वेश्चन में अभ्यास दो ई में एक वर्गमूल निकालने के लिए पूछा भी गया पाँच का वर्गमूल, तो दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात जिसका भी निकालना होगा, जो जिसका वर्गमूल आसानी से नहीं निकलता है, दशमलव निकल, निकलता है, तो उसको ऐसे आप लोग निकालेंगे। और आप लोग नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है हमारा, जो फेसबुक का, Instagram और Twitter का, उसको भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं। उस पर आप लोग क्वेश्चन पूछ सकते हैं, उसका आप लोगों को रिप्लाई तुरंत मिलेगा। तो देखिए इसको कि इसका वर्गमूल कैसे दो का निकालेंगे। तो निकटतम तीसरे स्थान तक पूछा है तो हम दो को पहले ऐसे लिखेंगे, दो के बाद हम लोग एक दशमलव लगाएंगे और निकटतम तीसरे स्थान तक पूछा है तो हम लोग जीरो लगाते जाएंगे, चार जोड़ा बनाएंगे। तीन स्थान तक पूछेगा तो चार जोड़ा, दो स्थान तक पूछेगा तो तीन जोड़ा, ऐसे बनाना है। ऐसे ऊपर देखिए दशमलव वाले में दशमलव के इधर दो दो पर ऐसे बड़ी लाइन खींचते हैं और दशमलव के बाएं तरफ इधर खींचते हैं। अगर एक नंबर रहेगा तो एक ही पर खींचेंगे, दो नंबर रहेगा तो दोनों पर खींचते हैं, दो दो का। और दशमलव दाएं तरफ देखिए तीन स्थान तक है तो हम जीरो का चार जोड़ा लेके उस पर पड़ी लाइन खींच लेंगे, तो एक दो तीन हो गया। एक और जोड़ा हम लोग ले लेंगे, चार हो गया। और दशमलव के बाएं तरफ अगर दो अंक होगा तो दोनों पर लाइन खींचेंगे और एक होगा तो एक ही पर लाइन खींचते हैं। अब इसका हम लोग वर्गमूल निकालते हैं।
तो इस तरह से हम लोग दो, तीन, पाँच, सात, आठ किसी का भी वर्गमूल निकाल सकते हैं इसी तरह से। तो देखिए क्या करना है अब। अब हम लोग यहाँ पर दो ऐसा संख्या लेते हैं, एक ही संख्या को दो बार लेते हैं हम लोग कि उस दोनों का गुणा करने पर या तो इससे कम हो या तो इसके बराबर हो। तो हम लोग जानते हैं अगर हम लोग एक लेते हैं, दो बार एक लेंगे, एक का एक में यहाँ प्लस लगाते हैं, ये वर्गमूल में हम आप लोगों को बता चुके हैं। तो देखिए दो संख्या एक ही मतलब संख्या को दो बार लेना है और उसका गुणा करने पर या तो इसके बराबर हो या तो इससे कम हो। तो एक हमने लिया तो एक का एक में गुणा करेंगे तो एक होगा। यहाँ भी एक बार में लिख लेंगे, एक बार में वर्गमूल हुआ है, एक बार में भाग गया है। अगर मान लीजिए हम दो लेते तो यहाँ भी दो लेना पड़ता, तो दो दूना चार इससे ज़्यादा हो जाता, तो ज़्यादा नहीं लेंगे, या तो कम या तो इसके बराबर लेना है। तो अब हम लोग देखेंगे, अब यहाँ क्या करेंगे, यहाँ घटाते हैं, दो में से एक जाएगा तो एक। यहाँ क्या करते हैं, प्लस लगा के यहाँ का संख्या जोड़ लेते हैं, एक एक को दो हो जाएगा। अब हम लोग हमेशा जो पड़ी लाइन जितने नंबर पर होगा उसको साथ में उतारते हैं, एक जीरो नहीं, पड़ी लाइन दो पर है तो दशमलव यहाँ नहीं लगाएंगे, दशमलव यहाँ लगा देंगे। देखिए दशमलव के बाद का हम संख्या उतार रहे हैं दो जी-, जीरो, तो दशमलव यहाँ लगा देंगे। अब जीरो दोनों उतारेंगे, जोड़ा में ही उतरेगा। अब हम लोग जो संख्या यहाँ ऐसा लेंगे कोई संख्या कि यहाँ भी वही लेंगे और सबका गुणा करने पर या तो इसके बराबर हो या तो इससे कम हो। जैसे मान लीजिए अगर हम यहाँ एक लें तो यहाँ भी एक लेंगे, तो इक-, ये हो जाएगा इक्कीस, इक्कीस का एक में गुणा। अगर मान लीजिए यहाँ हम दो लेंगे तो बाईस, तो नीचे भी दो लेना पड़ेगा, तो बाईस दूना चौवालीस हो जाएगा, ऐसे लेना है। अगर मान लीजिए हम यहाँ चार लेते हैं तो यहाँ भी चार, तो चौबीस का देखिए चार में यहाँ प्लस लगा लेंगे और चौबीस चौको हो जाएगा छियानवे। देखिए इससे कम होना चाहिए या तो इसके बराबर। यहाँ हमने चार लिया तो यहाँ भी चार ले लेंगे, तो चौबीस का चार में गुणा करेंगे तो हो जाएगा छियानवे। यहाँ जोड़ते हैं चार चार आठ हो जाएगा और ये दो। यहाँ क्या करेंगे, घटाते हैं तो सौ में से छियानवे को घटाएंगे तो चार बचेगा। अब हम क्या करेंगे, फिर से ये दो जीरो वाला उतार लेंगे, इसको हमने उतार लिया तो अब इसको उतारेंगे। अब देखिए क्या करते हैं, फिर से यहाँ पर हम कोई संख्या ऐसा लेंगे एक दो तीन चार कुछ भी अपने तरफ से, तो यहाँ भी नीचे लेंगे। अगर मान लीजिए एक लेते हैं तो दो सौ इक्यासी हो जाएगा, तो नीचे भी एक ही लेना पड़ेगा, यहाँ जो लेंगे वही यहाँ भी। और गुणा करने पर चार सौ होना चाहिए या तो इससे कम, ज़्यादा नहीं। तो हम लोग मान लीजिए अगर हम लोग दो लेते हैं तो यहाँ भी दो, तो दो सौ बयासी दूना ज़्यादा हो जाएगा, तो हम लोग एक ही लेंगे यहाँ, तो यहाँ भी एक लेना पड़ेगा, यहाँ प्लस लगाएंगे और यहाँ भी एक ले लेंगे।
तो दो सौ इक्यासी का एक में जब गुणा करेंगे तो दो सौ इक्यासी हो जाएगा। अब फिर से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ जोड़ लेंगे तो एक एक दो और आठ और दो। यहाँ क्या करेंगे, घटाएंगे तो जीरो में से एक नहीं जाएगा, हासिल लेगा, दस में से एक जाएगा नौ, यहाँ बचा नौ, नौ में से आठ जाएगा एक, और यहाँ बचा तीन, तीन में से दो जाएगा एक। अब देखिए फिर से हम लोगों ने एक बार ये जीरो उतार लिया, एक बार ये जोड़ा उतार लिया, अब एक बार इसको उतारते हैं। अब फिर से हम लोग कितने बार में भाग करेंगे, यहाँ पर कोई संख्या ऐसा लेंगे तो नीचे भी वही लेना पड़ेगा, तो उसका इसमें गुणा करने पर या तो इससे कम हो या तो इससे ज़्यादा हो। तो हम लोग अब यहाँ लेते हैं चार, तो दो हज़ार आठ सौ चौबीस हो जाएगा, यहाँ भी चार लेंगे और यहाँ लगाएंगे प्लस, तो चार यहाँ भी लेना पड़ेगा। अब गुणा कर लेते हैं। तो देखिए ग्यारह हजार दो सौ छियानवे हुआ, यहाँ जोड़ लेते हैं, चार चार आठ हो जाएगा, यहाँ दो हो जाएगा, यहाँ आठ हो जाएगा और यहाँ दो। यहाँ हम लोग क्या करते हैं, घटाते हैं, दस में से छः घटाएंगे तो चार हो जाएगा, नौ में से नौ जाएगा तो जीरो, यहाँ आठ में से दो जाएगा तो छः, यहाँ घट गया जीरो हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, एक बार हमने ये उतारा, एक बार ये उतार लिया, एक बार ये, अब एक बार लास्ट वाला जीरो उतारेंगे। तो यहाँ देखिए साठ हजार चार सौ हो गया है, अब यहाँ अट्ठाईस हजार होगा। यहाँ जब कोई संख्या लेंगे, अभी दो हजार आठ सौ अट्ठाईस, यहाँ कोई संख्या लेंगे तो अट्ठाईस हजार होगा। तो हम लोग यहाँ लेते हैं दो, तो यहाँ भी दो लेंगे और दो यहाँ भी लेंगे, गुणा करेंगे तो दो दूना चार, दो आठ सोलह को छः हासिल एक, दो दूना चार एक पाँच, दो आठ सोलह को छः हासिल एक, दो दूना चार एक पाँच, इतना होगा। यहाँ दस में से चार जाएगा छः, नौ में से छः जाएगा तीन, तेरह में से पाँच जाएगा आठ, नौ में से छः जाएगा तीन। तो देखिए यहाँ हमने ऐसे घटा लिया और यहाँ हम लोग जोड़ लेंगे। तो अब देखिए हमने ये वर्गमूल निकाल लिया है। हमको दशमलव निकटतम तीन स्थान तक पूछा है, तो हम क्या करेंगे, इसको लेंगे, जो हमारा वर्गमूल आया है ये एक दशमलव चार एक चार दो आया है। हमको तीन ही स्थान तक दशमलव लेना है, ये चार है, तो हम लास्ट का दो ध्यान देंगे।
लास्ट का दो जो संख्या होगा उसको एक ही संख्या बनाना, तो हम देखेंगे ये दस दस के अंतर पर देखेंगे किसके करीब है। जैसे मान लीजिए बयालीस है तो चालीस और पचास के बीच में होता है, दस दस के अंतर पर देखते हैं तो बयालीस है, बयालीस जो होता है चालीस और पचास के बीच में होता है, तो देखेंगे कि किसके करीब है, बयालीस चालीस के करीब है कि पचास के करीब है। तो हम लोग देखते हैं कि चालीस के करीब है, जिसके करीब होगा उसी के लिए चालीस करीब होगा चार, पचास के करीब होगा तो पाँच, ऐसे लिखना है। तो हम लोग इसको लिख देंगे वर्गमूल बराबर एक दशमलव चार एक और इसके जगह पर चालीस है, चालीस के करीब है बयालीस, तो चालीस के लिए चार लिख देंगे, यही आंसर हो जाएगा। वर्गमूल को हमेशा प्लस और माइनस में लिखते हैं, तो प्लस माइनस भी लिख सकते हैं और केवल प्लस में भी लिख सकते हैं, ये आंसर हो जाएगा। तो ऐसे हम लोग वर्गमूल निकालेंगे, दो तीन पाँच सात आठ किसी का भी वर्गमूल इसी तरह निकलेगा। क्या करेंगे, उस संख्या को लिखेंगे, दाहिने तरफ जितने स्थान तक हमको निकालना होगा उतन उससे एक ज्यादा का जोड़ा बनाएंगे। तीन तक निकालना है तो चार जीरो का जोड़ा बनाएंगे, अगर दो स्थान तक निकालना होगा तो तीन जोड़ा बनाएंगे, ऐसे कर लेंगे और बाकी सारा काम इसी तरह कर लेना है। अब हम लोग देखेंगे अभ्यास 5e का दो क्वेश्चन और जो कि गुणनखंड है उसको भी कमेंट में पूछा गया, तो देखते हैं। तो अब आप लोग देखेंगे ये अभ्यास 5e में कमेंट में दो क्वेश्चन पूछा गया था, एक फाइव एक्स सेवन गुणनखंड करना है उसका, तो इसको देखते हैं हम लोग। तो हमने बताया था कि यहाँ A square minus B square का फार्मूला बनाने के लिए, लेकिन हम लोग देखते हैं यहाँ कोई फार्मूला दो और अट्ठारह में नहीं बना सकते हैं, तो हम लोग कॉमन लेना दोनों में से जानते हैं, ऊपर से कॉमन, कॉमन मतलब ऐसा संख्या जो दोनों में रहे उसको बाहर ले लेते हैं। तो जैसे दो यहाँ है तो हम देखते हैं अट्ठारह में दो है कि नहीं, तो हम लोग जानते हैं अट्ठारह को दो गुणे नौ लिख सकते हैं, दो नौ अट्ठारह, मतलब अट्ठारह में भी दो का गुणा हुआ है, दो उसके गुणनखंड में है और दो यहाँ भी है, तो हम लोग जब कॉमन ले लेंगे ऊपर से दो, तो ऐसे लिखते हैं दो कॉमन। अब यहाँ बचता क्या है उसको हम लोग लिख लेते हैं ऐसे, यहाँ नौ बच गया, नौ दूना अट्ठारह होता है, दो हमने जब कॉमन लिया तो नौ बच गया और नी, नीचे बटे एक्स स्क्वायर बच गया है, यहाँ माइनस है। हमने यहाँ से भी दो कॉमन ले लिया है यहाँ पहले ही, तो जो जब हमने दो कॉमन ले लिया है बाहर तो यहाँ क्या बच गया है एक्स स्क्वायर और बटे नौ, क्योंकि हमने दो कॉमन ले लिया है। तो कॉमन जब हम लोग लेते हैं तो पूरे में कॉमन हमने लिया तो यहाँ ऐसे ब्रैकेट लगा देंगे, ये ब्रैकेट नहीं भी लगाएंगे तो काम चल जाएगा, ये पूरे में ब्रैकेट लगाना जरूरी है क्योंकि हमने दो को दोनों में से बाहर किया है। तो यहाँ हमने ऐसे लिख लिया संख्या को कॉमन लेने के बाद। अब हम लोग formula A square minus B square बना सकते हैं। यहाँ दो है तो दो को बाहर ही रहने देंगे। यहाँ हम लोग फार्मूला बनाएंगे तो यहाँ लिख सकते हैं नौ को तीन का स्क्वायर और बटे यक्स, तीन बटे यक्स ऐसे लिख के और हम लोग एक ही में इसका स्क्वायर कर देंगे। मतलब तीन का स्क्वायर मीन्स नौ हो गया और यक्स का भी स्क्वायर हो गया, ब्रैकेट के बाहर स्क्वायर मतलब दोनों पर है। हम यहाँ भी फार्मूला बनाएंगे तो माइनस यक्स बटे नौ को हम जानते हैं तीन का स्क्वायर होता है, तो ऐसे कर लेंगे ब्रैकेट में यक्स का स्क्वायर हो गया और नौ को हमने तीन लिख दिया, तीन का स्क्वायर हो गया। अब हम लोगों ने फार्मूला बना दिया A square minus B square का, तो दो को यहाँ बाहर ही रहने देंगे। A square minus B square का फार्मूला होता है, ये पूरा ए है, तीन बटे यक्स मतलब ए और यक्स बटे तीन मतलब बी, तो A square minus B square एक ब्रैकेट में लिख देंगे ए प्लस बी मतलब थ्री बटे यक्स प्लस यक्स बटे थ्री, ये हो जाएगा। और दूसरे ब्रैकेट में हम लोग इसी को माइनस में लिखते हैं, थ्री बटे यक्स माइनस यक्स बटे थ्री, यही आंसर हो जाएगा। तो ये आंसर लिख सकते हैं, दो का इसमें मल्टीप्लाई भी करके लिख सकते हैं या ऐसे ही रहने देंगे। तो ये फाइव नंबर क्वेश्चन हो गया। अब हम लोग देखते हैं कमेंट का, कमेंट में जो पूछा गया था ये अभ्यास 5e का सेवन क्वेश्चन, तो सेवंथ नंबर हम लोग देखेंगे। ये क्वेश्चन दिया है ए माइनस थ्री बी का होल स्क्वायर माइनस छत्तीस बी का स्क्वायर। तो इसको हम लोग जब फार्मूला बनाएंगे तो देखिए ये पूरा ए है, ये जो ब्रैकेट के अंदर है ए का स्क्वायर माइनस यहाँ हम लोग बनाएंगे बी का स्क्वायर। तो एक बार हम लोग ऐसे लिखेंगे हल में, इसको इसको ऐसे रहने देंगे, ए माइनस थ्री बी का स्क्वायर माइनस यहाँ छत्तीस हम लोग जानते हैं छः का स्क्वायर होता है, छः का स्क्वायर करेंगे तो छत्तीस, तो छः बी का स्क्वायर हम लोग कर देंगे। तो अब देखिए पूरा ए स्क्वायर हो गया और ये पूरा बी स्क्वायर हो गया। छः बी का स्क्वायर मतलब छत्तीस बी स्क्वायर को हम ऐसे लिख सकते हैं। फार्मूला बनाने के लिए तो A square minus B square का फार्मूला लगाएंगे तो होता क्या है, ये ए है, देखिए पूरा ब्रैकेट ए और ये पूरा ब्रैकेट बी, तो हम लोग ब्रैकेट में लिखते हैं एक बार ए, पहले ए लिखा, ये ए हो गया, ए प्लस बी लिखते हैं, प्लस बी मतलब सिक्स बी हो गया। तो एक बार हमने ए प्लस बी लिख दिया, दूसरे ब्रैकेट में ए, ए का मतलब इतना ए है, और माइनस बी लिखते हैं, माइनस बी का मतलब सिक्स बी। तो ये हमने फार्मूला लिख लिया, थोड़ा सा और सॉल्व कर सकते हैं इसको। देखिए जोड़ने घटाने वाला है, इसमें ए है, सिक्स बी में से हम लोग थ्री बी घटा सकते हैं तो प्लस में बच जाएगा थ्री बी। और यहाँ देखिए ए है तो ए को लिखेंगे, यहाँ सिक्स बी और थ्री बी दोनों माइनस में है तो माइनस में जब दो संख्या रहता है तो उसको माइनस लगा के जोड़ देते हैं तो हो जाएगा नाइन बी, तो ये आंसर हो जाएगा। तो जो आप लोगों ने कमेंट में तीन क्वेश्चन पूछा था उस तीनों क्वेश्चन को हमने सॉल्व कर दिया है। इसी से आप लोग सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। वीडियो को आप लोग लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। और आप लोग हमारे सोशल मीडिया का जो फेसबुक पेज है उस पर भी आप लोग जुड़ सकते हैं। आप लोग Instagram को फॉलो कर सकते हैं और ये Twitter को भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं। इस पर आप लोग हमसे चैट भी कर सकते हैं।